हर साल फरवरी की खुबसूरत सुबे और सजी हुई संसत से बरसते हुए जूटे वाइदों की जवाब दे ही कौन तै करेगा नौकरी मांगने वाले नौजवानों पर लाठियां बरसाने वालों आपने इस बजट में युवाओं को क्या दिया जील में पानी बरसता है हमारे देश में खेत पानी को तरसता है हमारे देश में जिन्दगी का हाल खसता है हमारे देश में दूद महंगा खून ससता है हमारे देश में फिल्मे टेक्स फ्री करने वाले लोग कफन तक पर जियस्टी लगा रहे हैं और ये गरीबों की बात करते हैं प्रधान मंत्री जी की सेकड़ों बार थपतपाई गई मेच के बीच अंतरिम बजट पेश किया गया और बड़े बड़े दावे किये गए देश ये कैसा बनाया आपने लूट कर पैसा बनाया आपने देखिये जलते दिये भी बुझ गए अजब दीपक राग गाया आपने मैं पूरा सदन अमरित काल के बजट की चर्चा कर रहा है मैं तो गरीबों की रोटी और दाल के बजट की चर्चा करूंगा तुम्हारी फाइलों में गाउं का मौसम गुलाबी है मगर ये आंकडे जूटे हैं ये दावा किताबी है मैं इस बजट को अमीरों का अमीरों के लिए पेश किया गया बजट कहूंगा इसमें गरीबों के लिए कुछ है ही नहीं नौकरी मांगने वाले नौजवानों पर लाठियां बरसाने वालों आपने इस बजट में युवाओं को क्या दिया आपने पुरानी पेंशन बहाली की मांग करने वालों को क्या दिया सालों से अपने लिए छट तलाश रहे लोगों को आपने इस बजट में क्या दिया और फिर आपको पूरी उमीद है कि पूरा देश आपके इस किये गए पेश किये गए बजट पे लहा लोट हो जाए तालियां पीटे मंगल गान गाए कैसे संभो है मैं सदन में खड़ा हो करके इस बजट पे चर्चा करते हुए कहना चाहता हूँ कि इस बजट में फुटपात पर रहने वाले छप्परों में रहने वाले जुग्यों में रहने वालों के लिए क्या है उनके लिए क्या है जो प्रधान मंतरी के किये गए वाइदों की बाट जो हो रहे हैं हर साल फरवरी की खुबसूरत सुबह और सजी हुई संसत से बरसते हुए जूटे वाइदों की जवाब दे ही कौन ते करेगा कौन बताएगा कि 2022 में प्रधान मंतरी जी जो सब को पक्का मकान देने वाला वाइदा किये थे उसका क्या हुआ लोगों के सरों पर छट देने वाले प्रधान मंतरी जी के जुमलों से अलग उन्हें ये क्यों नहीं दिखता कि राज्जों में बैठे हुए उनके नुमाइंदे लोगों के सरों की छटें उजाड रहे हैं उत्तर प्रदेश हो आसम हो जम्मू कश्मीर हो मद्ध प्रदेश हो भाजपा शासित राज्जों के बुल्डोजर ना सिर्फ लोगों के घरों को उजाड रहे हैं बलकि कुचल रहे हैं लोकतंत्र को सम्विधान को अदालतों के मेयार को मैं मैं आंकड़ों की बाजी गरी से अलग हट करके इस बजट पर एक बात कहना चाहता हूँ आंकड़े तो ऐसे हैं इस बजट के ये कह रहे हैं चार करोन बित्त मंत्री जी तीन करोन कहते हैं प्रदान मंत्री जी चार करोन कहते हैं पहले तो आप इस जूट में ही आपस में ह लट लीजे के चार करोन सही है या तीन करोन सही है मैं आकड़े तो ऐसे हैं इस बजट के मैं कि जो सुने वो बस पथराई आंखे लेकर किंग करतब बे भी मूड हो जाए लेकिन जील में पानी बरसता है हमारे देश में जील में पानी बरसता है हमारे देश में खेत पानी को तरसता है हमारे देश में, जिंदगी का हाल खसता है हमारे देश में, दूद महंगा खून सस्ता है हमारे देश में, मैं, रोजगार, महंगाई, किसान, मनरेगा, पेट्रोल डीजल के दाम, गैस सिलेंडर के दाम, फसलों की, MSP की गारंटी, इन सब जन सरोकार की बातों से, इ हमारे ट्रेजरी बेंच के साथ हंगामा कर रहे हैं मैं तो कहना चाहता हूं मैं वो एक बार इनके एक नेता एक गाउं में गए और उन्होंने गाउं में का कि गाउंवालों आओं मैं तुम्हारी समस्यां समाप्त करना चाहता हूं गाउंवाले इकठा हो गए नेता जी ने ग मोबाइल निकाला कहीं फोन मिलाया और मिला के फोन पर फटा नहीं क्या कुछ कहा कि यहां गाउं में आस्पिटल नहीं है तुरंथ यहां ऑस्पिटल चाहिए गाउंवाले खुश हो गए कि एक मिनट में हाँ ऑस्पिटल आ रहा है अगली समस्या के बारे में उन्हों नेता जिनने गाहँवालों से कहा कि मैंने आपकी पहली समस्चा समावत कर दी, दूसरी समस्या बताओ तो गाहँवालों ने कहा साब इस गाहँ में कोई भी मोबाइल का निटवर्क ही नहीं है ये है इनके काम करने ये है जूट बॉलने का तरीका इन्होंने वाइदे किये, बड़े-बड़े, जो दस साल के इनके वाइदे हैं, मैं उनके बारे में बात करूँगा, वाइदों से ज्यादा इनके नारों पे बात करूँगा, पहला नारा था बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोधी सरकार, आईए इस नारे की समीक् एक्स फ्री करने वाले लोग कफन तक पर जियस्टी लगा रहे हैं और ये गरीबों की बात करते हैं मैम ये सरकार जूट की सरकार है ये सरकार के जितने दावे हैं सब खोकले हैं आज प्रधान मंत्री जी कह रहे हैं सबका साथ सबका विकास ये कैसा सबका साथ सबका विकास ह कि मौलाना अजाद National Fellowship आपने बंद कर दी, आपने Minority Department का बजट घटा दिया, आप कह रहे हैं सबका साथ, सबका विकास, आप बात करते हैं, बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, हमारी आँखें हाथ रस से लेके, कटुआ से ले करके, और देश की जंतर मंतर की सड़क वो दे बेटियों को पुर्धान मंतरी की चोखट पे अपना मेडल रख देना पड़ रहा है, इस से शर्मना क्या हो सकता है, मैम, कृशी विकासदर जो 2014 में 4.6% थी, इस वर्ष गिर कर 1.8% कैसे हो गई, क्यों हर दिन 31 किसान आत्मत्या करने को मजबूर हैं, ये सरकार उन पर क्य बात नहीं करती, कीमत तो बहुत बढ़ गई शहरों में धान की, लेकिन विदा नहों सकी बेटी किसान की, मौका मिला तो लोगों ने कुरसी के वास्ते तस्वीर ही बिगार दी हिंदोस्तान की, और आज बड़ी-बड़ी बाते कर रहे हैं, मैं यहां पर आप से खड़ा हो करके मैं अंत में इतना कहना चाह रहा हूं, कि बित्मंत्री जी ने बजट में ट्रेनों के डिवे को बंदे भारत कोच में बदलने का एक प्रस्ताव रखा, अपने भाशन में, ठीक है, यह सुनने में कानों को बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मैं, यह सरकार ट्रेनों की सुरक्षा के बुनियादी मुद्दों पर एक शब्द नहीं बोलना चाहती, बाला सोर हादसे में घायल हुए लोगों की चिता की राख अभी तक ठंडी नहीं हुई है, वंदे भारत के वीडियो पोस्ट करने वाली यह सरकार, कभी भारत की जनरल डिब्बों की, रेलवे क स्लीपर क्लास डिब्बों की वीडियो अगर पोस्ट करें ट्विटर पे तब समझ में आए, बिहार से, इलाबाद से, लखनव से, दिल्ली आने वाली, मुंबई जाने वाली ट्रेने देख लीजे, उनकी हालत देख लीजे, तो आपको लगेगा कि यह वही ट्रेने हैं, आ कि ऐसे में मैं कागजों पर तो आप कितना भी वंदे भारत और बुलेट ट्रेन सरपट दोडा लीजे, लेकिन असल में भारत की ट्रेनों की डिब्बों की सवारियों की हालत देखने लायक है, अगर सरकार खुली आँखों से उसे देखना चाहे तो देखे और उनकी इस्त सरकार से कहना चाहता हूं कि न्यू मिडिल क्लास का जुमला अपने पास रखी है, यह बताइए कि जो पुराना मिडिल क्लास है उसके साथ आप कैसा वेवहार कर रहे हैं, आज उसकी इस्तिती क्या है, आप अमीरों के करजे माफ कर रहे हैं, उद्योग पतियों के करजे आप कर सकते, आपको बाकी जगहों पर टेक्स लेना है, हर जगा टेक्स लेना है, मिडिल क्लास से आपका कोई रिष्टा नहीं, मिडिल क्लास तो आप से कह रहा है कि महबत भाई चारे के दिवाने दिन ही लोटा दो, वो सस्ती दाल सबजी के सुहाने दिन ही लोटा दो, य इलाबाद दिल्ली कोटा जैसे शेहरों में छोटे-छोटे कमरों में अभाओं के साथ पढ़ाई कर रहे युवा किताबों के साथ गल चुके हैं उनके हिस्से अधेर अवस्था तो आई है लेकिन नौकरी और रोजगार नहीं आया हर साल दो करोन नौकरियां देने का दावा करने वाली ये सरकार दस साल में युवाओं को नौकरियां नहीं दे पा रही है बीस करोन नौकरियों का बोज है इस सरकार के कंदे पर और दो हजार चौबिस में देश देखेगा कि उन्हीं 20 करोण नौकरियों के बोज तले दब कर बैठ जाएगी ये सरकार ये देश देखेगा क्योंकि जिस ओर जमानी चलती है उस ओर जमाना चलता है